Determinant is a real number, एक संख्या होती है ये, assigned to a square matrix. Square का होता है, बाकियों का नहीं होता। And is calculated as follows. हम इसकी कैलकुलेशन को समझा सकते हैं, बता सकते हैं। तो स्क्वायर मैट्रिक्स एक तो हो गए एक क्रॉस एक के, एक हो गए दो क्रॉस दो के, एक क्या हो गए तीन क्रॉस तीन के और चार क्रॉस चार के एंड सो ऑन। ये स्क्वायर मैट्रिक्स होते हैं। स्क्वायर मैट्रिक्स वो होता है जिसकी रोज और कॉलम्स बराबर हों। अब एक क्रॉस एक का मैट्रिक्स मैंने एक तो दो ले लिया और एक क्या ले लिया माइनस तीन, तो ये ए है तुम्हारा, ये बी है मैट्रिक्स। तो डेटर्मिनेंट को कैसे लिखते हैं, ये जो डंडे होते हैं, अब ये डंडे जो होते हैं ये क्या क्या देखा है तुमने अब तक? ये डंडे क्या बताते हैं, एक तो मॉडुलस बताते हैं, ठीक है, वेक्टर का मैग्नीट्यूड भी बताते थे, और यहाँ क्या बता रहे हैं, डिटर्मिनेंट बता रहे हैं। यहाँ क्या बता रहे हैं, डिटर्मिनेंट। इससे कंफ्यूज नहीं होना, कदे इसने मोड ऑफ ए मान लो, तो जो वन क्रॉस वन के हैं तो उनमें जो एलिमेंट होता है वही उसका डिटर्मिनेंट होता है। इसका ए का कितना हो गया दो, और डिटर्मिनेंट ऑफ बी कितना हो गया बेटा माइनस तीन हो गया। मतलब जो एलिमेंट है वही क्या माना जाएगा, उसका डिटर्मिनेंट माना जाएगा। ओके, दो क्रॉस दो, तीन चार एक दो, तो इनका कैसे निकलता है दो क्रॉस दो का, तो सिंपल है, ये प्रोडक्ट माइनस ये, तीन दूनी छः माइनस चार गुणा एक, छः घटा चार कितना आ गया दो। दो क्रॉस दो कैसे निकलेंगे, ये प्रोडक्ट माइनस ये। समझ आ गई ये बात
जी सर।
भाई? एक क्रॉस एक का तो क्या होगा, वो एलिमेंट जो भी है। दो क्रॉस दो का क्या होगा, ये प्रोडक्ट में। अब तीन क्रॉस तीन का
सर ये ज़रूरी है पहले थ्री इंटू टू ही लिखेंगे।
कोई सा ले लेना, ये, ये जरूरी है, ये प्रोडक्ट माइनस ये, ये जरूरी है। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए, यहाँ ये कहता है कि या तो किसी रो से या किसी कॉलम से, किसी से भी निकाल लो, एक ही वैल्यू आएगी। पहले एक लिख दिया, हम रो से कर रहे हैं, फर्स्ट रो से, इसको बोलते हैं एक्सपेंडिंग बाय फर्स्ट रो, किसी से भी कर लो, फर्स्ट रो से, सेकंड रो से, थर्ड रो से, फर्स्ट कॉलम से, सेकंड कॉलम से, थर्ड कॉलम से, सब में वैल्यू सेम आएगी। पहले हम उस रो का एलिमेंट लिखेंगे और इसको और इसको छोड़ देंगे, ये कार्रवाई हम कई बार कर चुके हैं। फिर माइनस टू, मतलब अल्टरनेटिवली चलते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। अब दो है तो इसकी रो को छोड़ेंगे, इसके कॉलम को क्या बच जाएगा, दो पाँच छः तीन प्लस तीन, ठीक है। अब इस रो को छोड़ें, इस कॉलम को, तो दो चार छः चार, ये काम कर चुके हो तुम पहले। तो तीन क्रॉस तीन वाला किसमें बदल गया, दो क्रॉस दो में बदल गया। अब इसकी वैल्यू आ जाएगी चार तीन बारह माइनस बीस, तीन दूनी छः माइनस तीस, चार दूनी आठ माइनस चौबीस। इसको सोल्व कर लेंगे। समझ आ गई होगी बात बेटा, मैं कंसेप्ट समझाना चाह रहा हूँ। अब ए, एक क्रॉस एक का था तो एलिमेंट ही आंसर है उसका डिटर्मिनेंट के लिए। दो क्रॉस दो का है तो ये प्रोडक्ट और माइनस में ये प्रोडक्ट, ये प्लस ये माइनस, समझ रहे हो। फिर तीन क्रॉस तीन का है तो हम एक एलिमेंट लेंगे, एक रो या कॉलम से एक्सपेंड कर लो, तो एक ऐसे हो गया, और ये इसको रो और कॉलम को छोड़ दें तो जो डिटर्मिनेंट बचता है ऐसे ही ये चार क्रॉस चार का इसमें क्या होगा, हम पहले चार लिखेंगे, इसका डिटर्मिनेंट जो है इसको ए लिखें, क्योंकि मैट्रिक्स के लिए ये ब्रैकेट होती हैं, डिटर्मिनेंट के लिए, डिटर्मिनेंट के लिए डंडे होते हैं। अब चार को लिखेंगे, इसको छोड़ दें, इसको छोड़ दें, एक रो और रहेगी भाई, चार क्रॉस चार का नहीं हुआ ना ये, तो चार तीन क्रॉस चार का होगा। तो अब मैंने चार लिखा, इसको और इसको छोड़ दिया तो क्या बच गया, दो तीन, फिर माइनस पाँच समथिंग, प्लस छः समथिंग, माइनस सात समथिंग, समझ रहे हो। अब तीन क्रॉस तीन वाले का तरीका क्या है जो अभी हमने किया था उसको निकालेंगे, लेकिन तुम्हारे सिलेबस में है नहीं ये, तुम्हारे सिलेबस में है एक दो और तीन तक के।
अब ये इसकी कंसेप्ट समझ में आ गई बेटा?
सर अब यहाँ पे क्रॉस तीन का करेंगे तो फोर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा ना टू।
है बेटा? अब देखो ये जो डेट, हाँ सुनो मेरी बात, मैं एक मिनट सुन लो।
सर यहाँ पे अगर
अब डेटरमिनेंट ऑफ ए निकालना चाह रहे हैं तो फोर ये इंटू में ये हो गया, माइनस फाइव इंटू में ये हो गया।
जी सर।
अब इसकी वैल्यू निकालना हमारा टारगेट रह गया। इसकी कैसे निकालते हैं? तीन क्रॉस तीन की वही तरीका है। इसको और इसको छोड़ें, जीरो जीरो चार पाँच माइनस तीन,
जी सर। सर ये फोर कहाँ गया फिर?
कौन सा फोर? ये इसकी जो वैल्यू आएगी, सपोज करो इसकी पचास आई कुछ आई, उससे गुणा हो जाएगा।
अच्छा जी सर, तो सर स्टार्टिंग में ही नहीं कर दे मल्टीप्लाई?
स्टार्टिंग में अंदर ना, डिटर्मिनेंट में रूल करने का अलग तरीका है।
अंदर नहीं सर, अंदर नहीं सर, टू के साथ कर दे तो।
हाँ हाँ, तो फिर यहाँ भी करो, फिर बारह और एक के साथ करना पड़ेगा क्योंकि बाहर है ना ये ब्रैकेट में चार ऐसे, भाई इस क्वांटिटी के तो बाहर है ना ये चार, तो इस ये इसी के तो एक्सपेंशन है।
जी सर।
ये जो मैं कर रहा हूँ ना अभी देखो, अब देख ही ले एक बार, कंफ्यूजन ना रहेगा फिर कोई। मैं इसको कर रहा हूँ, इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, एक जीरो दो पाँच प्लस तीन, एक जीरो दो चार, ये हो गया जीरो, ये हो गया पाँच, ये हो गया चार, ये हो गया जीरो माइनस पंद्रह प्लस चार, ये आ जाएगा माइनस ग्यारह, तो कुल मिला के माइनस चवालीस आ गया। ये ये कितना पोर्शन ही इतना। ऐसे ही इसको कैलकुलेट करेंगे, इनको करेंगे तो फाइनली जो है इनका जो रिजल्ट आएगा एक संख्या आएगी। अब समझ रहे हो बात को?
जी सर।
हाँ, तो चार क्रॉस चार वाले तीन क्रॉस तीन में बदल जाएँगे, तीन क्रॉस तीन वाले किसमें बदल जाएँगे?
आगे।
दो क्रॉस दो वाले में, दो क्रॉस दो वाले किसमें? वही एलिमेंट आ जाएगा अकेला। तो हमारा काम रहेगा तीन क्रॉस तीन तक का, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, इसमें बात पढ़ने वाली, स्टडी करने वाली क्या है इसमें, इसकी प्रॉपर्टीज, उस पे एक क्वेश्चन जरूर आता है हंड्रेड वन परसेंट। प्रॉपर्टीज का मतलब गुण, डिटर्मिनेंट के क्या गुण होते हैं। पहला गुण, डिटर्मिनेंट ऑफ ए और determinant of transpose of A बराबर होते हैं।
पहला ही, अगर ए मेरे पास दो चार छः आठ है तो डेटरमिनेंट ऑफ ए कितना आया? आठ दूनी सोलह माइनस चौबीस माइनस आठ आ गया। समझ रहे हो? ट्रांसपोज चार, ये दो चार है ना, तो क्या हो जाएगा? दो चार छः आठ, ऐसे हो जाएगा। भाई इस रो की मैंने कॉलम बना दी, इस रो की भी कॉलम बना दी। अब डेटरमिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज ये भी सोलह माइनस चौबीस। रोज को कॉलम से बदल दें, कॉलम्स को रोज में, यानी कि जो ट्रांसपोज करते हैं तो डेटरमिनेंट पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका डेटरमिनेंट वही रहेगा। पहली प्रॉपर्टी, पहली समझ में आ गई?
जी Sir.
Yes sir.
Okay. दूसरी प्रॉपर्टी, दूसरी प्रॉपर्टी ये कहता है अगर हर एक एलिमेंट किसी रो या कॉलम का ये है, तो यहाँ से जो है ना, अगर मैं डेटरमिनेंट ऑफ ए निकालूं तो ये बाहर लिया जा सकता है। अगर हर एलिमेंट किसी रो या कॉलम का किसी संख्या का मल्टीपल है, जैसे के का मल्टीपल है, तो डेटरमिनेंट की वैल्यू भी के का मल्टीपल होती है, यानी कि दूसरे शब्दों में के को बाहर ले सकते हैं। मैट्रिक्स में ऐसा नहीं कर सकते, मैट्रिक्स में तो बाहर लेंगे तो सभी में से लिया जाएगा। ये यूँ कहता है कि एक रो है, रो में तो कॉमन लिया जा सकता है डिटर्मिनेंट में। अगर हमारे पास एक्स टू एक्स और वाई थ्री वाई है तो इस माते तो एक्स कॉमन ले सकते हैं और इस माते के ले सकते हैं हम वाई। ये ये कहना चाहता है। समझ में आ गई बात? मैट्रिक्स में क्या होता था, अगर मैं वाई को अंदर गुणा करना चाहूँ तो हर एंट्री से गुणा करना पड़ता है, करना पड़ता है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, या तो रो में मल्टीप्लाई कर लो, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ आगे वाई टू वाई, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ एक्स वाई वाई।
जी सर।
यहाँ मैंने क्या किया, इस रो में उतार दिया, यहाँ क्या किया मैंने इस कॉल फर्स्ट कॉलम में उतार दिया।
सर किसी भी रो या कॉलम में उतार सकते हैं।
पहली प्रो हम्म हाँ उतार सकते हैं। पहली प्रॉपर्टी थी आके चेंज करो रोज को कॉलम्स को कॉलम्स में रोज में वैल्यू चेंज नहीं होती डिटरमिनेंट की वही रहेगी। दूसरा ये है अगर कहीं कॉमन आता है, तो मैं इसकी शब्दों में नहीं अपने बता रहा हूँ, अगर किसी रो या कॉलम के हर एलिमेंट में कुछ कॉमन आ रहा है तो डिटरमिनेंट में वो बाहर लिया जा सकता है। ये समझ में आ गई बात?
जी सर।
अच्छा, तीसरी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, 99% डिटरमिनेंट में क्वेश्चन यहाँ से आता है। ये कहता है if multiple of one row और column are added और subtracted from other row और column, then value of determinant does not change. मेरे पास शुरू में था दो चार छः आठ, सोलह माइनस चौबीस कितना आया था ये, माइनस का आठ। ओके, तो अब ये कहता है कि एक रो या किसी कॉल रो का दुगना तिगुना किसी दूसरी रो में जोड़ दो, कॉलम का दुगना तिगुना करके किसी कॉलम में जोड़ दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने जैसे आर वन चेंज्ड बाई कर दिया, R one plus two times of R two, क्या ऑपरेशन किया है, आर वन चेंज्ड बाई, इस एरो को बोलेंगे changed by, R one changed by किससे, अगर आर वन में are to का दुगना जोड़ दिया, आर वन को रिप्लेस कर रहा हूँ मैं, आ इसके अंदर इसका दुगना जोड़ रहा हूँ, तो छः दूनी बारह, बारह और दो चौदह, आठ दूनी सोलह, सोलह और चार बीस, इसको चेंज नहीं किया। अब इसकी वैल्यू कितनी आएगी, चौदह अट्ठे एक सौ बारह माइनस एक सौ बीस माइनस आठ, वही आई जो पहले थी।
सर एक बार दोबारा बता दो, डिस्कनेक्ट हो गया था मेरा।
ओके, मैं ये बात ये है बेटा, यहाँ अगर किसी रो को या कॉलम को का दुगुना तिगुना किसी रो या कॉलम में से घटाया जाए जोड़ा जाए तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने यहाँ किया R one changed by R one plus two times of R two. R one में ये चेंज्ड बाई का निशान होता है, आर वन में are to का दुगुना जोड़ दिया, छः दूनी बारह और जमा दो कितना हो गया चौदह, आठ दूनी सोलह और चार बीस। अब इसकी वैल्यू निकालें, चौदह अट्ठे एक सौ बारह और छः बीस गुणा छः कितना हो जाएगा एक सौ बीस, तो माइनस आठ ही आएगा। अगर मैं C one changed by C one plus C two कर दूँ, ये पहली कॉलम है, इसमें या दूसरी जोड़ दी मैंने, चार दो कितना हो जाएगा छः, आठ और छः चौदह, छः आठ अड़तालीस, चौदह चौके छप्पन, माइनस आठ। ये प्रॉपर्टी समझ में आ गई?
सर ये वाले दोबारा
Yes sir.
ओके,
बता दो।
ये कहता है बेटा किसी रो या कॉलम का दुगुना तिगुना multiple, multiple of one row और कॉलम आर एडिड और सब्ट्रैक्टेड, घटा दिए जाएं या जोड़ दिए जाएं, फ्रॉम अदर रो और कॉलम, किसी दूसरी रो या कॉलम से, रो का ऑपरेशन रो में, कॉलम का कॉलम में, तो value of determinant does not change, determinant की जो वैल्यू है वो वही रहेगी। तो जैसे यहाँ दो चार छः आठ, इसकी वैल्यू क्या थी माइनस आठ थी, मैंने ये ऑपरेशन किया कि are to का दुगुना इसमें जोड़ दिया तो कोई फर्क नहीं, घटा लो, R one changed by R one minus three times of R two, ये कर दिया। ये होता है चेंज्ड बाई का निशान। इसमें से इसका तीन गुणा छः तीन अठारह, दो माइनस अठारह कितना आएगा माइनस का सोलह, आठ का तीन गुणा कितना होगा बेटा चौबीस, चार में से चौबीस गया कितना आएगा माइनस का बीस, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक सौ बीस, कितना आएगा माइनस आठ आना है इसमें। समझ आ गई बात बेटा? अब क्वेश्चंस में आएँगे जब मैं इंडिकेट भी करूँगा, क्वेश्चन इसी पे आता है, ठीक है। फोर्थ, फोर्थ प्रॉपर्टी ये है, if every entry और element of a determinant is zero then value is zero. ये कहता है जीरो जीरो चार पाँच है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो। ऐसे ही जीरो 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 एक दो तीन चार पाँच छः, इसकी भी वैल्यू क्या आएगी, जीरो, क्योंकि ये जीरो है। हर एलिमेंट किसी रो या कॉलम का अगर जीरो जीरो है तो उसकी डिटर्मिनेंट की वैल्यू भी क्या होती है, जीरो होती है। बहुत आसान प्रॉपर्टी है ये। यहाँ तक फिर देख लो, पहली प्रॉपर्टी थी ए का डिटर्मिनेंट और ट्रांसपोज वाले का सेम होता है, ठीक है। जो दूसरी प्रॉपर्टी थी उसमें हमने कॉमन लिया था दो एक्स तीन एक्स एक चार है तो एक्स बाहर आ जाएगा। तीसरी प्रॉपर्टी, एक रो का या एक कॉलम का दुगना तिगुना किसी दूसरी में जोड़ दिया जाए घटा दिया जाए तो कोई वैल्यू पर फर्क नहीं पड़ता। चौथा, हर एंट्री जीरो है तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी। होगी चार प्रॉपर्टी। आगे चलूं बेटा अब
जी सर।
पांचवी, ये कहता है दो रो आइडेंटिकल हों या दो कॉलम आइडेंटिकल हों तो इसकी वैल्यू क्या होगी, zero. If two rows और कॉलम्स आर आइडेंटिकल, जैसे ये हो एक एक दो एक एक दो तीन चार पाँच, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि यहाँ सी वन और सी टू क्या हैं, आइडेंटिकल हैं। आइडेंटिकल का मतलब सेम होना। समझ आ रही बात ये? क्यों? क्योंकि मैं क्या करूँगा, सी वन में से सी टू घटा दूँगा, जीरो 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 एक एक दो तीन चार पाँच। पिछली प्रॉपर्टी क्या कह रही है, अगर हर एंट्री जीरो है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो। पांच प्रॉपर्टी समझ में आ गई, सात हैं टोटल। ये पांचों समझ में आ गई ना बेटा?
हाँ जी सर।
Yes sir.
छठी, ये कहता है if two row और टू कॉलम्स आर इंटरचेंज्ड, पहली से अलग है ये। पहली तो ये था रो का कॉलम बना दिया और कॉलम्स की रोज बना दी। ये कहता है दो रो आपस में बदल दिया हमने, तो value of determinant gets multiplied by minus one. जैसे पहला ये तो था हमारा क्या, क्या था, दो चार छः आठ, इसकी वैल्यू आई थी माइनस आठ। अगर मैं आर वन को are to से चेंज कर दूं और are to को आर वन से, ये दोनों बड़ एरो लगा दिया तो इसका मतलब है आर वन तो are to होगी और are to क्या होगी, आर वन। आर वन ये है तो छः आठ और दो चार ये हो गया। आर वन को क्या बना दिया are to और are to को क्या बना दिया आर वन. दो रो को इंटरचेंज किया, इंटरचेंज का मतलब आपस में बदली। तो अब क्या आ जाएगा, चौबीस माइनस सोलह आठ आ गया, माइनस वन का फर्क पड़ेगा, माइनस वन से मल्टीप्लाइड हो जाएगा वो। कॉलम ना आपस में चेंज कर लो, यहाँ पे दो चा-, दो छः और चार आठ हैं तो चार आठ पहले लिख दिया और दो छः पहले लिख दिया, तो चौबीस माइनस सोलह ये भी आठ आएगा। ये बात समझ में आ गई?
Yes sir.
जी सर।
ओके। और अब फाइनल जो है हमारे पास एक सातवीं प्रॉपर्टी है, ये कहता है अगर हर एलिमेंट किसी रो या कॉलम का दो का जोड़ या घटा है तो दो डिटर्मिनेंट का जोड़ लिखा जा सकता है। ये लिखा जा सकता है ए बी तो का नहीं हो जाएगा, एक हो जाएगा सी और ई को लेके, और एक क्या हो जाएगा डी और एफ को लेके। समझ रहे हो? किसी रो या मैट्रिक्स में ऐसा नहीं होता, मैट्रिक्स में तो यो इसमें जुड़ेगा, यो इसमें, यो इसमें, मैट्रिक्स के निशानी से हूँ भाई, मैं ये डंडे लगाने लगा रहा हूँ डिटर्मिनेंट का। A B C plus D E plus F था, तो ए बी तो न्यू का न्यू लिख लो दोनों में। अब ये दो डिटर्मिनेंट का जोड़ आएगा, एक में क्या लिखा जाएगा सी पहले पहले लिख लो, फिर दूसरे दूसरे लिख लो, ठीक है। इसके बाद इसमें नहीं बचता कुछ, इस डिटर्मिनेंट में नथिंग एल्स, ये सारी प्रॉपर्टी जो है यूज होंगी। और एमसीक्यू तो बहुत ही आसान है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, जैसे यहाँ कहता है डिटर्मिनेंट दो चार पाँच एक is equal to determinant D T लिखता है, तो इसका क्या हो गया? दो माइनस बीस, इसका क्या हो गया बेटा? दो एक्स स्क्वेयर माइनस ये इसकी प्रोडक्ट माइनस में चौबीस, माइनस अठारह, दो एक्स स्क्वेयर माइनस चौबीस, दो एक्स स्क्वेयर माइनस अठारह प्लस चौबीस, दो एक्स स्क्वेयर बराबर है छः, सॉरी हाँ छः, छः और आठ अठारह, और एक्स स्क्वेयर कितना हो गया? तीन, ठीक है। तो एक्स क्या आ जाएगा? प्लस माइनस रूट थ्री, तो नन ऑफ दीज हो गया। समझ आ रही बात बेटा? तो सीधे कंसेप्ट लगे हुए हैं यहाँ। दूसरा ये कहता है तीन एक्स एक्स वन, तीन दो चार एक है, तो एक्स बताओ। तो ये प्रोडक्ट तीन माइनस एक्स स्क्वेयर किसके बराबर हो जाएगा? तीन माइनस आठ, तीन से तीन कट गया, एक्स स्क्वेयर आ गया आठ, एक्स आ गया plus minus two root two, C option हो जाएगा। तीसरा three minus four M five कितना है? तीन है, तो क्या आएगा यहाँ से? बोलो बेटा, कोई भी बताए।
Sir fifteen plus four m is equal to three.
और फोर एम कितना हो जाएगा? थ्री माइनस फिफ्टीन, एम कितना हो जाएगा? बारह बटे चार, एम कितना आ जाएगा? माइनस बारह बटे, Okay okay minus three.
सर जी minus twelve.
चौथा यहाँ कहता है, ये बहुत ज़रूरी है। चौथा मैंने एक ए इनवर्स बताया था। हम्म, क्या होता है? Adjoint of A divided by determinant of A, यही होता है ना
सत्रह किलो था दूजन का का था तेरह फिर दूजन का था सत्रह उन्नीस किलो मारेगी देखी।
तो यूं तो तू बात की
नहीं का राख के दो साल में ब्याह होना है।
बेटा।
हम तो राख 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 की बावड़ी हो रही मत एक तो बताऊं बड़ी
अनम्यूट कर ले इसको।
ये तो ना दो हाँ।
राख। अरे सब ब्याह फिर नहीं मिलेगा।
हाँ, वो गोबर गिर के बनाना पड़ेगा।
हाँ भाई गोबर देर की देर की बनाना पड़ेगा ये थोड़ा पैसा ये है
हाँ,
पूजा,
बात हाँ होगा।
तभी
और नहीं तो राख
पूजा बेटा इसको बंद कर ले।
ये दो दूध एक बड़ा।
दो दिया मैं न्यू है एक एक दूध की दरी है एक नागाउ।
देखो बेटा, मैं एक और बात बताना चाहता हूँ यहाँ, और ये इस पे है ना एम सी क्यू भी छोटा भी क्वेश्चन है, घूम फिर गया होगा। खास बात क्या है, जैसे ए है हमारे पास, इब हम लेके चल रहे थे, क्या था वो दो चार छः आठ, ओके। इसका डिटर्मिनेंट कितना आया था बताओ, ये सोलह माइनस चौबीस
Sir minus eight.
Minus eight. अब मैंने इसको है ना दो से गुणा कर दिया, दो ए, तो क्या हो गया ये चार आठ बारह और सोलह। मैट्रिक्स तो ये होगा, मैट्रिक्स में तो हर एंट्री से गुणा करना पड़ेगा। ई मैं निकाल रहा हूँ इसका डिटर्मिनेंट चौंसठ माइनस में छियानवे कितना आ जाएगा, छः छः में से चार गए दो, बत्तीस। तो इसमें क्या फर्क आया, ये रूल ये कहता है determinant of two A is equal to two की पावर टू और डिटर्मिनेंट ऑफ ए, उसका ऑर्डर है ना वो ऊपर चला जाएगा। अगर ए हमारे पास एन क्रॉस एन का है ना, तो ये ये कहना चाहता है दो ए का जो डिटर्मिनेंट होगा वो दो की पावर एन होगा। अब दो की पावर दो कितना हो गया चार, चार गुणा माइनस आठ कितना हो गया माइनस बत्तीस। क्यों, डिटर्मिनेंट होते ही वो चीज़ जो गुणा करते हैं वो हर रो में गुणा हो जाती है, तो कितनी बार गुणा हुई दो बार, तो दो की पावर दो बार आएगा।
तो सर एन की वैल्यू क्या रखते हैं?
वो देगा भाई एक ए जो है वो तीन क्रॉस तीन का है, तो के ए का जो डिटर्मिनेंट है वो क्या आ जाएगा के की पावर तीन और डिटर्मिनेंट ऑफ ए। ये बात है। अगर ए हमारे पास दो क्रॉस दो का है तो डिटर्मिनेंट ऑफ के ए क्या आ जाएगा के की पावर दो और डिटर्मिनेंट ऑफ ए।
अच्छा सर वो जितने रो में या जितनी कॉलम में मल्टीप्लाई हुआ है वो पावर जाएगी सर ऊपर।
हाँ जि, जितना उसका ऑर्डर है ना वो के की पावर में चढ़ जाएगा।
अब एक बात, हाँ एक बात और है, डिटरमिनेंट ऑफ ए बी किसके बराबर होगा?
अच्छा सर ऑर्डर जाएगा।
Determinant of A determinant of B. Determinant of A inverse क्या होगा? एक बटे में डिटरमिनेंट ऑफ ए। ये, ये दो तीन बातें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। एक तो तीन गुणा में हो ए बी सी का डिटरमिनेंट क्या हो जाएगा? Determinant of A determinant of B determinant of C. ठीक है, अब मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो है A inverse is equal to adjoint of A और divided by determinant of A. इस डिटरमिनेंट ऑफ ए को मैंने उरेन गुणा कर दिया, ये ए इनवर्स था, ये मैट्रिक्स है बेटा, एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स है। अब इसका डिटरमिनेंट पूछा है तो इसका डिटरमिनेंट समझो, इसका इनका डिटरमिनेंट, डिटरमिनेंट का डिटरमिनेंट तो वो ही रह जाएगा, और ए इनवर्स का डिटरमिनेंट क्या हो जाएगा, नीचे चला जाएगा। तो एडजॉइंट ऑफ ए कोई भी हो उसका डिटरमिनेंट क्या आएगा, ए का होगा।
सर नहीं आ रहा समझ।
देखो
सर ये फिर से बताना।
हाँ फिर देखो एक बार, मैंने बताया था के ए का डिटरमिनेंट, ये समझ में आ गया, यह बात समझ में आ गई। अगर ए एन क्रॉस एन का है, आ गई ना।
जी सर।
एक और देखो, ए बी सी का डिटरमिनेंट क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट वालों का अलग अलग हो जाएगा। ये बात भी समझ में आ गई होगी।
जी सर।
एक होता है A inverse adjoint of A और divided by determinant of A होता है। ये समझ में आ गई बात, ये तो परिभाषा ही है बेटा।
जी सर आगे।
अब ए इनवर्स जो है वो one by determinant of A, यो तुम्हारा के का काम कर रहा है, इसको ऐसे समझ लो। ठीक है, ये समझ में आ गई भाई, one by determinant of A है ये।
जी सर।
अब दोनों तरफ मैं डिटरमिनेंट लेता हूँ, ये बात समझ में आ गई भाई। A is equal to B है तो दोनों तरफ डिटर्मिनेंट भी उनके बराबर होंगे, ठीक है।
ji sir.
तो उस कॉन्सेप्ट से अब ये हो गया एक बटे में डिटर्मिनेंट ऑफ ए। अब ये कांस्टेंट है, ये के बाहर होगा ना, तो हमने ये पता होना चाहिए इसका ऑर्डर के है। मैं ये कह रहा हूँ इसका ऑर्डर अगर एक का है तो एक बटे में न्यू का न्यू बाहर आ जाएगा, जैसे मैंने पिछले पेज पे किया था। अगर दो क्रॉस दो का है तो क्या आ जाएगा बाहर, इसका स्क्वायर बाहर आएगा और क्या बच जाएगा फिर एडजॉइंट ऑफ ए। अगर यो तीन क्रॉस तीन का है तो क्या आ जाएगा, ये किसकी पावर आएगी यहाँ बाहर, तीन आएगी। यही तो प्रॉपर्टी थी ये के को अगर हम बाहर लेते हैं तो उसका ऑर्डर ऊपर जाएगा। तो ये इसने क्वेश्चन में चौथे में तीन क्रॉस तीन का दे रखा है यो, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी पावर तीन हो जाएगी। अब ये दो पर कट गया, तो one is equal to determinant of A square adjoint of A का डिटर्मिनेंट, और एडजॉइंट ऑफ ए उसका डिटर्मिनेंट क्या हो गया, डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर, ये आंसर हो गया, ऑप्शन डी आ जाएगा। मैं इस कंसेप्ट को फिर बता देता हूँ, कंफ्यूज मत हो इसमें। पहली बात तो यह समझ लो, अगर कोई स्केलर मल्टीप्लाइड है किसी मैट्रिक्स से और उसका डिटर्मिनेंट लेना चाहते हैं तो के की पावर क्या आ जाएगी यहाँ पे,
सर जितना उसका ऑर्डर है एन।
ऑर्डर। ये बात समझ में आ गई तो अब इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसका डिटर्मिनेंट ले रहा हूँ, यो तो स्केलर है, के है भाई, डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या होता है, रियल नंबर, ये तो बताया था, इससे बैठते हैं, अगर नंबर होता है ये।
जी sir.
Adjoint of A matrix है, तो इन दोनों का मैं डिटर्मिनेंट लेता हूँ, तो ये बाहर लिखूंगा तो यहाँ पे उसका सारे का पावर क्या होना चाहिए, एन होना चाहिए ना, तो पावर क्या होगी, तीन होगी।
जी सर।
अब एक बटे में है तो नीचे वाले की पावर मानी जाएगी वो तीन, समझ रहे हो।
हाँ जी सर।
और यो इससे कट गया दो पे, फिर ये दो उरेन आ गया एक के साथ, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर हो गया। ये कॉन्सेप्ट कई बार आएगा। अब तेरहवां जो क्वेश्चन है, तेरह मैं इसी कॉन्सेप्ट पे बता रहा हूँ, फिर ये क्लियर हो जाएगा।
जी सर।
ये कहता है ए स्क्वायर मैट्रिक्स है तीन क्रॉस तीन करा, तो कहता है दो ए की वैल्यू क्या होगी, बताओ, दो की पावर तीन और डिटर्मिनेंट ऑफ ए भी तीन का है ये, तो कितनी हो जाएगी? ए टाइम्स ऑफ ए। तो इसका ऑप्शन है सी आंसर हो जाएगा। ऐसा ही बारहवां क्वेश्चन है, यहाँ कहता है ए जो है वो तीन क्रॉस तीन का है और कहता है थ्री ए का डिटर्मिनेंट बताओ, तो क्या आ जाएगा यहाँ?
Sir three raise to power three determinant of A.
और determinant of A, तो सत्ताईस गुणा हो जाएगा उसका, ठीक है। और डिटर्मिनेंट ऑफ ए दे रखा है इसने चार, तो सत्ताईस गुणा में चार कितना हो गया? एक सौ आठ हो जाएगा। समझ आ गई बात? अब ये, ये कॉन्सेप्ट है। अब दसवां क्वेश्चन है एक ऐसा ही, ये कहता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए वो तेरह है और एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट क्या होगा?